आपको इस विडियो में XCF यानि highest common factor सिखाने जा रहा हूं लेगे long division method से तो आई सि Fleet long division method से highest common factor को लिए system बनाया जाता है कैसे ठाड़ किया है ओके दिखी ही आपकोße बरिज clarify long long division method इस से आपको निकालना है क्या यादि इस मेठर से निकालना है आपको SCF सब्सक्राइब कि SCF आपको निकालना है 15 और 18 का तो फिर कैसे फाइंड आट तरेंगे 15 और 18 का SCF रॉंग डिविज़न मेठर से तो इसके लिए मैं पहले इस तरहे का लाइट ड्राव करूँगा और यहां में लिखूँगा 15 और यहां में लिखूँगा देखी और उसके बात मैं यह देखूँगा कि वह कौन साथ छोटा सी छोटा प्राइम नंबर है जो दिये ये नंबर को पूरी तरह से डिवाइड करतें दियावर नंबर कौन है 15 और 18 अगर कोई और भी नंबर होता 30 चौथा 5 तो वो सारी को डिवाइड करें एक साथ ठीक है यह सबसे इंपोर्टन है कि दियावर जो भी नंबर है वो सब कसम डिवाइड होना चाहिए उस सबसे छोटे प्राइम नंबर से तो आएए देखें यहां पर आपित ने हैं कि 3 एक ऐसा नंबर है जो प्राइम नंबर है और सबसे छोटा प्राइम नंबर है जो डिवाइड करना है 15 को और 18 को वैसे दो सबसे छोटा प्राइम नुमर 2 होता है मगर 2 से यह 15 और 18 दिवाईट नहीं होगा तो 18 तो दिवाइट होगा बट 15 दिवाइट नहीं होगा और मैंने आख उता कहा सम का सम दिवाइट होना चाहिए तो इसले से 3 से 15 तो डिवाइट हो रहा है अब आया है यह डिवाइड हो जाए पुरी तरह से तो आप देखेंगे कि five और six को कोई भी ऐसा प्रायम गमर नहीं है जो एक साथ दोनों को दिवाइड करें जो एक साथ ठीक है एक साथ जैने आज आईसको और आपको प्रायम गमर नहीं देख लेगे उसको भी और हम 3 को लिखेंगे, और अगर इस 3 के नीचे कोई और दी प्रायम दोपर होता तो उसको भी यहाँ पर लिखते हैं और मैटिप्लाई करते हैं लेकिन यहां पर अकेला है सिंगल है त्री इसे यही त्री जो होगा वह स्टीफ हो जाएगा 15 और 13 का तो इस तरह से आपने सीखा कि कैसे कि आपको जाना है कि और भी इसे किस मेथर्ड से सौल कर सकते क्यों कि सुर्व करें करें बहुत सारा विये होता है अगर आप जाना है तो आप िस वीडियों के की स्क्रिप्शिन बॉक्स में जाएं वहां आपको लिंक मिर जायेगा दूसरे तրह से बनाने का तो अगर आप महां जाकर आप क्लिक करेंगे तो आप सीख आएगे कि और भी किसने कितने तरह से किसी तरह से आप आप इस कॉमन फैंटर को फाइंड और कर सकते हैं तो I know कि आपको समझ में आया होगा इस वीडियो में जो भी मैंने आपको सिखाया और बढ़ा है okay all right students